Assalamu alaikum everyone, मैं हूँ कावल यू फ्रॉम फॉन्वर लाइव और आज स्मार्ट रिव्यूज में हम Q-Mobile M6 Lite का रिव्यू करेंगे और मैं आपको बताती चलूँ कि यह लाइटर वर्जिन है Q-Mobile M6 का तो इस हैंसेट का रिव्यू देखते हैं और देखते हैं क्या क्या चीजे लाइट है विल वीवर्स आप देख सकते हैं Q-Mobile M6 Lite आप इस हैंसेट को देख सकते हैं तीन कपासिटिफ कीज नजर आ रही होंगी सिल्वर कलर में हमें इसकी कपासिटिफ कीज इदर मिल रही है हमारे बास नोटिफिकेशन LED है आप इसकी डिस्प्ले देखे इसका जो डिस्प्ले है और जिसका टच है इस वेडी स्मूध विल्कुल स्टिकी नहीं है है यह HD display है इस handset का वेल विवर्स हम विलामों के थ्रू इसकी device details देखते हैं और फिर साथ साथ इसके features के ओपर बात करते रहेंगे आप यहां से देख सकते हैं हम यहां से इसकी full details देखते हैं अब यहां से देख सकते हैं Android Marshmallow 6.0 इसमें जो OS है जैसे के मैंने आपको बताया था है इस handset का जो display है इस HD display तो आप जो का resolution देख सकते हैं 720 x 1280 294 इसका DPI है इस handset में जो processor है इस 1.3 GHz quad core processor Mediatek के chipset यह है MT6737 जो graphic driver use हुआ है यहां that is Mali T720 and when we talk about the memory of this handset हम आपको बताती चलूँ कि इस handset की जो memory है it comes with 3 GB RAM and 16 GB internal storage और अगर हम M6 की बात करें तो वो handset जो था it was powered with 4 GB RAM और यह है 3 GB RAM तो हां हमार पस RAM का difference आता है दोनों handsets में यहां से आप इसके sensors भी देख सकते हैं well viewers अगर हम इस handset का interface देके तो आप देख सकते हैं we have usual apps जो हमार बस क्यूंवाइल के handsets में होती है हमार बस थीम पाक है उसके इलावा हम लोग अगर यहां पर देखे तो हमार बस सिस्टम मैंजर भी है we have game loft और अपको बता है कि game loft की कुछ games होती है क्यूंपाल के handsets में pre-installed आती है तो इस handset में हमारे पास जो game pre-installed है वो यह है जो हम आपको खेल के भी दिखाएंगे और उसके इलावा let's talk about the camera of this handset मैं आपको बताती ही चलूं कि एस handset के जो rare cam है it's 13 megapixel rare cam और जो इसका front cam है it's 5 megapixel front cam इसा करते हैं कि इसका camera देखते हैं और हम आपको इसका camera experience दिखाते हैं जी आप यहां से देख सकते हैं आपके बास different options है video face beauty photo text recognition उसके इलावा हमारे पास यह देख सकते हैं आप इसके pre-installed filters है और filters के अलावा अगर आप यहां से देखे तो हमाँ पस कुछ pre-installed modes भी है इसमें कि आप जो उनसा mode चाहते हैं आप उसमें picture ले सकते हैं और उसके अलावा हमाँ पस settings भी है तो you can also go on settings और आप अपने camera को customize कर सकते हैं the way you want और इस handset के एक और plus point में आपको पताती हूं कि इस handset की जो battery है यह काफी बड़ी है it comes with 4000 mAh battery और हमारे पास जो M6 था that was with 5000 mAh battery तो दोनों handsets में जो एक major difference है वो एक battery का भी है जो कि मैंने आपको बता दिया कि battery का difference है यह handset जो है lighter version जो है it comes with 4000 mAh battery other than this this handset is 4g LTE handset अब हम ऐसे करते हैं आपको गेम केल के दिखा देते हैं ताकि आपको इसका experience भी पता चल जाए कि इसके graphics और इसके processing के सी हम थोड़े सा volume इसका लाउट कर लेते हैं तो viewers मैं आपको बताती चलू हूं दुबारा से कि यह handset जो है it is powered with 3GB RAM आपको इसके ही और केंगे में प्राइब हूं ताक हूं तो यहentar सतस्तरे ह们 हो तो दुबाँ मैं चाल जन्जा करक़ दो मैं आपकें मस्झोः कर दो मैं आपकर देहां खीच़ख सरह特़ नहां दो सर도 के और सता हो तो ऑगल bene कर दो हख well viewers that's all for now Well, viewers, that's all for now. I hope आपको रिव्यू पसंद आया होगा और इन केस अगर हम लोग ने कुछीज मिस्स कर दी है तो आप हमें एमेल के तुरू या अपने कमेंट के तुरू हमसे पूच सकते हैं and हमाई टेकनिकल टीम जो है वो आपको रिप्लाई कर देगी and for more reviews, keep visiting our website. Don't forget to follow us on Facebook and Twitter. Allah Allah.